let's do question number 17th of exercise 5c that is arithmetic progression question number 17th is find the sum of all the three digit natural numbers which are divisible by 13 हमें सारे natural numbers का sum निकालना है 3 digit लेकिन 3 digit होने चाहिए जो की divisible हो 13 से तो कौन कौन से होंगे चलिए देखते हैं 13 का table अगर आप याद करें तो 13 ages 104 फिर 117 देन 130 रैट आइन सो ओन हमें यह एने टर्म्स नहीं पता हैं और उसने 3 digit का है तो 3 digit में 999 लास्ट आता है तो 13 से कौन सा नंबर होगा जो 1 था 3 digit नंबर जो लाक की लास्ट डिविजिबल है अगर हम देखें तो 13 10 जा 130 आ गया अब 13 इंटू 20 जा करें तो 260 आ रहा है और 13 इंटू 60 जा करें तो यह आ रहा है 0 6 3 is 18 and carry 1 6 1 is 6 7 इसी तरीके से 13 इंटू 80 करें तो कितना आ रहा है 0 8 3 is a 24 to carry 8 1 is a 8 9 10 यह जादा हो रहा है राइट यह आ गया इसमें से हम कितने 13 माइनस कर सकते हैं like 13 हमने 13 का table याद करें तो that is 13 forces 52 तो हमने इसमें से 52 माइनस कर दिया तो कितना आ गया 10 में से 2 गया is 8 13 में से 5 गया is 8 and 9 तो 988 आ गया तो हमाई last digit आ गयी 988 दीखिए एक बार और समझा देती हूँ कैसे निकाला मैंने कि 13 into 60 किया तो 780 आया 13 into 80 किया तो 1040 यह आ गया हमारा 4 डिजिट तो हमने 13 forces 52 होता है 40 से बड़ी डिजिट माइनस करेंगे next digit जिससे की हमारा 3 डिजिट नमबर में आ तो हमने 52 माइनस किया तो हमें पता चल गया कि last digit 3 डिजिट नमबर 988 है तो अब यह आ गया हमारा अब हम nth term निकाल लेंगे तो को कैसे निकाल लेंगे nth term का formula होता था a plus n minus 1 into d अब nth term कितनी है 988 तो 988 लिख दिया first term है हमारी 104 n हमें पता नहीं है और d है हमारा 117 और 114 के बीच में 13 का difference है देखिए d कितना आ जाएगा 117 में से 104 माइनस करेंगे तो यह आ रहा है 13 तो 13 आ गया हमारा d तो bracket open कर देंगे तो यह आ गया 104 प्लस 13 n minus 13 तो अब 13 माइनस का है और 104 प्लस का है तो आपस में सब्ट्राक्ट हो जाएंगे तो यह आ गया 4 में से 3 गया 1 और 10 में से 1 गया 9 91 प्लस 13 n अब 13 n की वैल्यू कितनी आ जाएगी 91 उधर जाके माइनस का हो जाएगा 9 तो माइनस 91 तो 13 n की वैल्यू आ गये 8 में से 1 गया 7 18 में से 9 गया 9 एट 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 न आ गया हमारा 8, 9, 7 upon 13 तो 13, 1 is 13 13, 6 is 78 89 means 78 गया is 11 1, 1 is 7 तो 9 is 1, 1 is 7 तो हमारा n आ गया 69 अब हम sum निकान लेंगे सारी values का तो sum क्या formula क्या होता था n by 2 into a plus l ले रही हूँ उपकी बार तो n कितना आ गया हमारा that is 69 किसी भी formula से आप कर सकते हैं upon 2 into a था हमारा 104 और last number था हमारा 988 तो यह कितना आ गया 69 upon 2 into इन दोनों को add कर दिया तो यह कितना आ गया 4 plus 8 is 12 carry 1, 9 and 10 तो 2 1s are 2, 2 5s are 10 2 4s are 8, 2 6s are 12 that means 69 into 5 46 तो कितना आ रहा है है 5 46 को 69 से multiply किया 9 6s are 54, 5 carry 9 4s are 36, 37, 38, 39, 40 and 41 1 and 4, 9 5s are 45, 49 6 6s are 36, 3 carry 6 4s are 24, 27, 2 carry 32, तो यह आ गया 4, 7, 16 carry 1, 7 and 3 3, 7, 6, 7, 4 is the answer हमारी इस इन सारी वाल्यूस का सम कितना है लाट इस 3, 7, 6, 7, 4 is the answer जजहारी पISTर पिलस्प उता है